एक बार की बात है, जंगल में एक बहुत ही सुंदर शेर रहता था। वह बहुत ही ताकतवर और साहसी था। जंगल में उसका नाम राजा था। राजा का जंगल में सबसे बड़ा रिश्तेदार होता था। वह जंगल के सभी जानवरों को बचाने का काम करता था। उसने अपनी शक्तियों का उपयोग करके जंगल में न्याय का दायित्व निभाया। राजा का जंगल के सभी जानवर उसके सम्मान करते थे। एक दिन राजा जंगल में घूम रहा था। तभी उसने एक लोमड़ी को देखा। लोमड़ी बहुत ही खुश नजर आ रही थी। लेकिन जब राजा ने लोमड़ी के पास जाकर उससे कहा कि तुम बहुत ही खुश नजर आ रही हो, तब लोमड़ी ने कहा कि वह खुश होने के लिए कुछ विशेष वजह नहीं है। राजा ने पूछा कि उसके लिए कुछ समस्या होती तो लोमड़ी कुछ बताती, लेकिन लोमड़ी ने चुपचाप अपना सिर झुका दिया और दूसरी ओर दौड़ते हुए चली गई। राजा को लोमड़ी के व्यवहार से संदेह होने लगा। राजा ने सोचने लगा कि शायद ये मुझसे कुछ छुपा रही है, और वह लोमड़ी के बारे में जानने के लिए उसके पीछे एक भालू को भेजता है। थोड़ी देर में लोमड़ी अपने घर चला आया, लेकिन उसके पीछे वो भालू भी आ रहा था, पर भालू को ऐसा कुछ भी सबूत नहीं मिलता। भालू शेर के पास जाता है और बोलता है, महाराज, हमें ऐसा कुछ भी नहीं देखने को मिला। तो शेर ने सोचा कि आखिर लोमड़ी क्यों इतना खुश थी। नहीं नहीं, शायद उसने कुछ ना कुछ तो जरूर छुपा रही है। राजा ने खुद लोमड़ी के पीछे छुपकर देखने की सोचता है और वह लोमड़ी की घर के ओर निकल जाता है, लेकिन लोमड़ी तो जंगल छोड़कर दूसरे जंगल में चली जाती है। शेर बहुत ढूंढता है लेकिन लोमड़ी नहीं मिलती। लोमड़ी को नहीं मिलने पर राजा ने सोचता है शायद उसे कुछ कीमती चीजें मिल गई होगी, इसीलिए वह जंगल छोड़कर चली गई होगी। इतना सोचकर राजा ने फिर से वही जिंदगी जीने लगता है और लोमड़ी दूसरी जंगल में जाकर खुशी खुशी रहने लगी।